राधे राधे जी, आपका हमारे चैनल में बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में हम पापमोचिनी एकादशी के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि काफ़ी खास मानी जाती है। इसे पापमोचिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि इस एकादशी व्रत के प्रभाव से मनुष्य के सभी पापों का नष्ट हो जाता है। इस बार ये व्रत सात अप्रैल को रखा जाएगा। इस खास दिन पर भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। साल में कुल चौबीस या पच्चीस एकादशी पड़ती हैं। आइए जानते हैं एकादशी एवं पारण का शुभ मुहूर्त। एकादशी तिथि सात अप्रैल को सुबह दो बजकर नौ मिनट से आरंभ हो जाएगी और आठ अप्रैल को सुबह दो बजकर अट्ठाईस मिनट पर समाप्त हो जाएगी। व्रत पारण का शुभ मुहूर्त आठ अप्रैल गुरुवार को दोपहर एक बजकर उनतालीस मिनट से शाम चार बजकर ग्यारह मिनट तक है। ये जानते हैं पापमोचिनी एकादशी का महत्व। कहा जाता है कि भगवान कृष्ण ने खुद अर्जुन को पापमोचिनी एकादशी का महत्व बताते हुए कहा था कि जो भी व्यक्ति व्रत रखता है उसके समस्त पापों का नाश हो जाता है और अंत में उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। मान्यता है कि इस व्रत को रखने से मनोकामनाएं भी पूर्ण हो जाती हैं। इस दिन भगवान विष्णु की पूजा होती है। आइए जानते हैं पापमोचिनी एकादशी की व्रत विधि। एकादशी व्रत रखने वाले सुबह सूर्योदय से पहले उठ जाएं और स्नान कर व्रत का संकल्प लें। इसके बाद भगवान विष्णु की पूजा करें और भगवान को धूप, दीप, चंदन और फल अर्पित करें। व्रत कथा सुने और भगवान की आरती उतारें। इस दिन किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति को भोजन जरूर कराएं। इस दिन रात्रि भर जागरण करना उत्तम माना जाता है। व्रत रखने वाले को अन्न ग्रहण नहीं करना चाहिए। ये व्रत अगले दिन द्वादशी तिथि पर खोला जाता है। व्रत खोलने से पहले भगवान विष्णु की पूजा करें और किसी ब्राह्मण को भोजन करा दान दक्षिणा देकर विदा करें। हम आशा करते हैं कि हमारी यह वीडियो आपके लिए मददगार होगी। अगर हमारी वीडियोस आपके लिए मददगार होती हैं तो आप नीचे बने लाल बटन को दबाकर हमारे छोटे से परिवार का हिस्सा बन सकते हैं और उसके बगल में बनी घंटी को भी दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपको हमारी वीडियोस में कोई कमी महसूस होती है तो हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं। धन्यवाद।